दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर पर ही अपने बालों को स्ट्रेट कर सकती हैं वैसे तो आप अपने बालों को पारलर में जाकर भी स्ट्रेट करवा सकती हैं पर वो इतना महगा होता है कि हर कोई से अफॉर्ड ही नहीं कर सकता इसलिए आज मैं आपके लिए कैसी remedy लेकर आई हूँ जिसे आप इसलिए अपने घर पर ही बना सकती हैं बालों को श्रेट करने के लिए हम बनाएंगे hair straightening mask इसके लिए हमें चाहिए 5 चमच बारी पिसा हुआ चावल का आटा, 5 चमच मुलतानी मिटी, 2 अंडे की सफेदी अगर आप अंडा यूज नहीं करना चाहती तो आप उसकी जगर aloe vera gel भी यूज कर सकती हैं अब इन सारे सामगरी को एक कटोरी में डाल कर अच्छे से mix कर लें इस mask को अपने बालों में लगाने से पहले अपने बालों को धोना बिल्कुल ना भूले ताकि कोई भी गंदगी आपके बालों के अंदर ना जाए उसके बाद बालों में कॉम कर लीजे ताकि बाल पूरी तरह से सुलच जाए अब इस मास्ट को अच्छे से पूरे बालों में लगा ले चावल का आटा हमारे बालों को टाइट और स्ट्रेट करने में मदद करता है मुल्ताने मिट्टी हमारे बालों में क्लिंजर का काम करती है और साथ ही साथ ये बालों में कंडिशनल का काम भी करती है जिससे हमारे बाल स्मूथ सिल्की बनते हैं एलोगराव बालों को मॉस्टराइज करता है और एक वाइट बालों के लिए बहुत ही अच्छा कंडिशनर होने के साथ साथ या प्रोटीन से भरपूर होता है इस पैक को आप 15-20 मिनट तक बालों पर रहने दें इसके बाद आप अपने बाल को नॉर्मल पानी से धोले इससे आपके बाल नैच्छरल स्ट्रेट हो जाएंगे इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें